दोस्तों आपने मूभी में बहुत बड़े बड़े सांप जीब जन्तू जरूर देखा होगा लेकिन क्या आप जानते हो कि हमारे पिर्थी पर पाये जाने वाला अब तक का सबसे बड़ा सांप कितने फिट का है और ये कहां पाया जाता है क्या आपने कभी सोचा है कि एक इन छोटी दिखने वाली मकड़ी 6 फिट बड़ी भी हो सकती है और इतनी बड़ी मकड़ी आखिर रहती कहां है अब इतने बड़े जीब किसी छोटे से जंगल में तो रहते नहीं होंगे तो ये सब इतने बड़े बड़े और खतरनाक जीब कहां पाये जाते हैं दोस्तों ये सब प्रिथीवी का दिल कहे जाने वाले विसलकाई जंगल अमेजन जंगल में पाये जाते हैं रहस्यों से भारा अमेजन वर्सावान धर्ती का सबसे बड़ा जंगल है इस जंगल की गिंती दुनिया के सबसे बड़े जंगलों में होती है क्योंकि ये जंगल इतना बिसाल है कि अकेले ही नौदसु की सिमाओं को छुता है अमेजन जंगल में बहुत ही खतरनाक जीब जन्तू पाये जाते हैं यही बज़ा है कि इस जंगल में ज्यादा अंदर तक जाने के बारे में इंसान सोंच भी नहीं सकता भले ही इंसानों ने आज इतना विकास कर लिया है कि दूसरे गरहों पर घहर बनाने में जुटे हैं लेकिन धर्ती पर अभी भी कई यसे रहस हैं जिन से परदा उठाना अभी बाकी है अमेजन जंगल इतना विसाल और बड़ा है कि बैग्यानिक भी इसे पूरा जान और समझ नहीं पाया है वो ये नहीं जानते कि ये जंगल अपने आप में कितने रहस्टियों को समेटे हुए है अमेजन जंगल में आज से नहीं बलकि कई दसपों से बैग्यानिक गहन रिशर्च करते आ रहा है और हर बार इसमें कुछ ऐसे बाते सामने आती है जो काफी हैरानी भरी होती है वे जानी कुछ ऐसे चीज़ों को देखे जाने का दावा करते हैं जिनने अमेजन के लावा बाहरी दुनिया में देख वाना असंभव है अमेजन जंगल इतना बिसलका है और बड़ा है कि उसकी खुद की एक दुनिया है और उस दुनिया तक हमारी पहुंचे भी भी पहुत गम यानि की ना के बराबर है एसे तो इस जंगल में पेड़ पोधों की लाख करोलों पर जातियां पाई जाती है इनमें से कुछ पेड़ पोधे समान होते हैं तो कुछ अतियांत चहरी ले इस समान सी बात है कि इतना बड़ा और खतरनाक जंगल है तो जाहिर सी बात है कि उसमें पाई जाने वाले पोधे भी खतरनाक होते होंगे लेकिन दिचस्पो यह है कि इस जंगल में कुछ ऐसे प्याड़ पौधे भी मोजीद हैं जो बोकिंग ट्री के नाम से मसूर है अगर आप फिल्में देखने के सोखीन है तो आपने फिल्मों में देखा होगा कि प्याड़ पौधे अचानाक चलने लगते हैं लेकिन क्या प्य आपमेजन जंगल में चोटे से लेकर बड़े दुनिया के सबसे खतरनाक सिकारी हर वगत अपने शिकार की इंतिजार में रहते हैं या जंगल इतना गाना है कि कई हिस्सों में रोस्णी भी नहीं पहुंच पाता दुनिया के सबसे खतरनाक सिकारी पच्छी हर्पी इगल अमेजन के जंगलों में पाया जाता है ये इतने तगातवर होते हैं कि बंदर या इंसान के बच्चों को भी उठा सकते हैं अमिर्का की जंगलों में हर्पी इगल बंदरों को बहुत परिसान करता है कई बार तो उनके बच्चे को भी सिकार बनाया जाता है इसके अलावा साप, चुहा और खरगोस जैसे जानवर इसके पंसे दिन्दा सिकार होते है इसके पंजे इतना मजबूत होता है कि जब एक बार किसी जानवर को पकड़ ले तो उसे छुड़ा पाना असंबब होता है अधि कोई आपको चीटियों से डराता है तो किया आप डरेंगे या इस पर हंसेंगे लोग अक्सर चीटियों के लेकर लपरवाह रहते हैं और सोचे हैं कि चीटियां हमें क्या नुक्सान पहुँचाएगी लेकिन जब आप अमेजन जंगल में पाये जाने वाले इस चीटि के बारे में जानेगे तो आपका सीर भी चकरा जाएगा इस चीटि का नाम बुल्डट चीटि है दरसल यह बुल्डट चीटि गोली के रफथार से नहीं चलती लेकिन अगर यह किसी को काट ले तो इसका दर्द गुली लगने के दर्द के स्वान होता है और अगर स्वाइपर इलाइज ना मिले तो जान भी जा सकती है अमेजन जंगल में बहुत ही खतरनाक जीब जन्तू पाया जाते हैं इस रंग भी रंगे मेढक को देखिए इसा लगता है कि मानोव यह किसी पेंटर से रंगवा कर आया है इस मेढक का नाम क्वाइजन डाट मेढक है और यह अमेजन के जंगलों में पाया जाता है अब तक डाट मेढक की लगवग 170 परजातियां खोजी जा चुकी है इस मेढक को कर रंग बहुत ही चमकीला होता है कहा जाता है कि जंगलों में जहरीले क्ले मकोडे खाने के कारण इसका स्रीर भी जहरीला हो गया है अब आपके मन में सवाल उठ रहा होगा किया इसे चुने से किसी ब्यक्ति की मौथ हो सकती है तो ये मेड़क की परजातियां पर निर्भर करता है रिसर्च के मुताबिक इन में से करीब टीन तरह के मेड़क ही जरीले होते हैं जिने छूने से इंसान की मौत भी हो सकती है इसलिए अगर आप कभी भी अमेजन के जंगलों में जाएं तो इन से दूर ही रहें सांपों की दुनिया में इनकोंडा का नाम बड़े समान से लिया जाता है लेकिन अगर हम अमेजन के सांपों की बात करें तो बैसा ग्रीन इनकोंडा की जगा कोई नहीं ले सकता इस सांप लगवक 10 मिटर लंबा और इसका बजन लगवक 250 किलो ग्राम से 300 किलो ग्राम तक होता है अमेजन जंगल में पाए जाने वाला यह हरा इनकोंडा दुनिया के सबसे बड़ा सांप है यह किसी भी जानवा पर हमला कर सकता है जगुआर, मगरमाच और इंसानों को भी नहीं बकस था जमीन पर सिकार करने के साथ साथ यह पाने में भी बहुत तेजी से तर सकता है इसका सिकार पकड़ने की रन नीती भी बहत हरान करने वाला होता है अमेजन के जंगलों में इसे बड़ा सिकारी कोई नहीं है तो यह थे अमेजन बर्सा बनके सबसे चुंकाने वाले जानबर आप लोगों को यह वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सबस्क्राइब जरूर करें